Everyone, welcome to my channel. मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी बातें आज शेयर कर रही हूँ नए साल के लिए। कुछ ऐसे नियम और कुछ ऐसी चीज़ें जो हम हमेशा करते आ रहे थे, लेकिन अभी तक मैंने बहुत सारे लोगों को ये नहीं बताया था, तो बहुत सारी सीक्रेट बातें आज मैं शेयर करने वाली हूँ, जो कि नए साल के पहले एक दिन पहले आपको थर्टी फर्स्ट दिसंबर को रात को 12 बजे करना है, जैसे ही नया साल शुरू होता है। तो ये चीज़ें कुछ अगर आप नियम ये उपाय करके देखेंगे तो आप सही में अनुभव करेंगे कि आपका नया साल बहुत ही लकी रहेगा, सभी काम शुभ होंगे और आपकी जो भी मन में इच्छाएं होंगी या अटके काम होंगे वो सारे इस नए साल में पूरे हो जाएंगे। तो चलिए हमारे वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी अब ज़्यादा बातें नहीं करेंगे। तो सबसे पहला उपाय है कि आपको रात में 12 बजे अच्छी तरीके से स्वच्छ होकर साफ वस्त्र पहनकर भगवान के सामने 5 दीपक लगाने हैं, 5 घी के दीपक जलाने हैं और भगवान को आपको आरती करना है। भगवान की जैसे नॉर्मल हम आरती करते हैं बस वैसे ही आरती करना है। बस थोड़ी सी आपको जो गरुण देवता है, हमारे घंटी होती है इसको हम बोलते हैं, उसको बजाते हुए आपको ये करना है, जिससे कि भगवान थोड़े से जागते रहें उस समय जब आप अपनी प्रार्थना मांग रहे हो, कुछ जो भी आप बोलना चाहते हैं तो उस समय आपको अपनी इच्छा को बोलना है, जो जो आप चाहते हो। सबसे प्रथम आपको ये बोलना है कि हमारी भलाई के लिए जो आपको अच्छा लगे वो आप कीजिए, क्योंकि कभी-कभी हमारी भलाई हम ही नहीं जानते, तो हमारी भलाई जो होती है वो भगवान सबसे अच्छे तरीके से जानते हैं। तो कहते हैं ना कि जब हमारे मन का नहीं होता है तो समझ जाइए वो भगवान के मन का है और उससे कहीं ज़्यादा अच्छा आपको मिलने वाला है जो आप सोच रहे हैं। आप मन में जिस बातों को सोच रहे हैं हो सकता है कि उससे दुगना आपको मिल जाए। इसलिए सबसे पहले तो यही मांगना चाहिए भगवान से कि आ, मेरा नया साल बहुत ही शुभ हो, मेरे परिवार के लिए बहुत शुभ हो, पूरा परिवार स्वस्थ रहे, खुश रहे, तरक्की करे और फिर आपकी जो मर्जी हो वही कीजिए, क्योंकि मुझे आप पे पूरा विश्वास है। ऐसा कर कर आपको 5 दीपक जलाना है। वो 5 दीपक की आपको बाद में आचमन करके पानी से आचमन करने के बाद भगवान को आरती दें और फिर आप खुद को 5 बार वो आरती देना है और आपके पूरे परिवार वालों को आरती देना है। तो ये बहुत ही शुभ होता है। दूसरा आपको ये करना है कि आपको 11 अंगूर खाना है। जी हाँ, आपको अंगूर खाना है। अंगूर जो होता है बहुत ही शुभ फल होता है। अगर आपके पास उस समय अंगूर ना हो, ग्रेप्स ना हो, तो जो किशमिश होती है, किशमिश तो हर घर में होती ही है, हम भोग के लिए अपने भगवान के पास भी रखते हैं। तो आपको किशमिश लेना है, 11 किशमिश हर एक फैमिली मेंबर को आप दें और रात में जैसे ही 12 बजे वो 11 किशमिश को आपको खाना है और अपने मन को उसमें बिल्कुल स्वच्छ और पवित्र रखें, अच्छी भावनाएं सोचें, किसी का अहित नहीं सोचना है हमें, बस हमारे लिए अच्छा हो, बस वही है भगवान से मांगना है और भगवान से विनती करना है कि ये नया साल बहुत सारी खुशियां लेके आए, पूरे भारतवर्ष के लिए हर एक मुसीबत को दूर करे और सभी का जो डेली रूटीन है, वो अच्छी तरीके से चले, जो जो अभी हो रहा है, अभी बड़ी परेशानियों के बाद हम लोग थोड़ा सा स्टेबल होते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी खतरा टला नहीं है। इसीलिए हमें सभी के लिए अच्छा मांगते हुए भगवान से हाथ जोड़कर प्रार्थना करनी है कि ये साल सभी के लिए बहुत ही शुभ हो अच्छा हो, मंगलमय काम हो और आपके सभी काम होंगे। अगर आपके घर में कोई ऐसा लड़का या लड़की है जिसकी शादी नहीं हो रही है तो वो भी इस समय भगवान से हाथ जोड़कर प्रार्थना करें। क्योंकि ये जो समय होता है रात के 12 बजे, जो कि नया साल शुरू होने वाला होता है, उस समय आप जो भी बोलते हैं ना वो सच होता है, बिल्कुल पक्का होता है ये। तो आप मीठा मुंह कर कर भगवान की आरती करते हुए आप अगर मन में विश्वास रखकर प्रार्थना करेंगे कि इस साल मेरी शादी हो जाए, अच्छा वर मिले या फिर अच्छे कन्या मिले, तो आपका ये काम जरूर होगा। पूरे विश्वास से आप ये काम कीजिए और आपके सारे काम बनेंगे। और आपको एक तीसरा उपाय और करना है, आपको भगवान के सामने आपको जो भी आप चाहते हैं वो मांगते हुए आपको कुछ ऐसे लाल फूल चढ़ाना है जो कि बहुत ही शुभ होते हैं, जैसे गुड़हल का फूल होता है, गुलाब के फूल होते हैं। तो आप ये तैयारियां पहले से करके रख लें, तो वो फूलों को हाथ में लेकर आपको विनती मांगना है और फिर भगवान के चरणों पर आपको अर्पित करना है, उनको छोड़ना है। और हो सके अगर आपके यहाँ पर शंख है तो ये बहुत ही महा उपाय होता है। अगर शंख है तो शंख को साफ कर कर स्वच्छ कर लें, उसको टीका लगाएं और आपको रात को 12 बजे शंख को जरूर बजाना चाहिए। आप ये मत सोचिए कि आसपास के लोग क्या सोचेंगे, पड़ोसी क्या सोचेंगे, लेकिन आपको ये काम करना है तो करना है, क्योंकि कोई बाद में इतना याद भी नहीं रखता है, कोई सब लोग भूल जाते हैं। पर आपको 5 बार शंख को जरूर बजाना है। घर का जो बड़ा हो, घर के जो बड़े जेंट्स हो, वो जरूर बजाएं एक बार भगवान की आरती करते समय। तो शंख को बजाने से सारी नेगेटिविटी आपके घर से दूर होती है, पॉजिटिविटी आती है और आपके सभी काम बहुत अच्छी तरीके से, शुभ तरीके से होने लगते हैं। तो ये महा उपाय आप एक बार जरूर कर कर देखें और आप ये चमत्कार होते हुए खुद देखेंगे कि अगले दिन से ये शुभ काम आपके शुरू हो जाएंगे। और अगर आपको कुछ ऐसा फायदा होता है, कुछ आपको कुछ शुभ संकेत मिलते हैं, तो आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको लाभ हो रहा है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए जिससे सभी का लाभ हो, सभी को इस बात की जानकारी मिले, क्योंकि मैं खुद इन चीज़ों को आजमाती हूँ, मेरे परिवार वाले आजमाते हैं, मैं क्योंकि मैं खुद एक पंडित हूँ, पंडित फैमिली से हूँ, तो ये सभी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ अपने जो अनुभव है वो शेयर करती रहती हूँ बीच बीच में। तो ज़्यादा से ज़्यादा इन लोग इस वीडियोस को ऐसी इंफॉर्मेशन को जरूर शेयर करना चाहिए जिससे सभी का लाभ हो। तो आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही मुझे प्यार और अपना सपोर्ट करते रहिए। मैं बहुत ही अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ हमेशा शेयर करती रहूँगी। तो चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।